इस वीडियो में आज आप लोग को इस तरीके से बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद आप लोग देख सकते हैं, प्यारा भी बहुत लगता है। कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, छोटा बड़ा भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो बिना स्किप के पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आप लोग के समझ में आएगा। हमने स्टेप बाय स्टेप बनाकर बताया है। ना आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना कमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी। हमें ये समझ में नहीं आया, वो समझ में नहीं आया। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज आप लोग को हम बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमने चार कलर का कपड़ा लिया है। हमने वाइट लिया है, रेड लिया है, ग्रीन लिया है, ब्लैक लिया है। कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, छोटा बड़ा भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो चलिए इसका मेजरमेंट आप लोग को बता दें और इसका लंबाई चौड़ाई बता दें कितना पीसेस है। तो ये देखिए, ये हमने जो पट्टी लिया है चौड़ाई में ढाई इंच है, लंबाई में आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने लिया है। और ये जो ब्लैक वाला पीसेस है हमने लिया है एक पीसेस, ये तीन इंच लंबाई है और तीन इंच चौड़ाई है, एक पीसेस है। इसको साइड में कर देंगे। रेड वाला, ग्रीन वाला हमने लिया है दो पीसेस, ये साढ़े तीन इंच लंबाई, साढ़े तीन इंच चौड़ाई, चारों तरफ से बराबर है। रेड वाला हमने चार पीसेस लिया है। ये हमारा तीन इंच लंबाई, साढ़े तीन इंच लंबाई और तीन इंच चौड़ाई। और ग्रीन वाला भी हमारा तीन पीस, चार पीसेस है, रेड वाला भी चार पीसेस है। तो अब हमें क्या करना है, ये रेड वाला पीसेस लेना है और वाइट वाला पट्टी लेना है। दोनों को आपस में मिलाते हुए इस तरीके से ये कॉर्नर पर रखना है और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई करते हुए बीच में हमें सिलाई लाना है और इसको मतलब ख़त्म कर देना है सिलाई कर कर। और फिर अब इसको हम कर लेंगे उल्टा। उल्टा करने के बाद में जो हमारा वाइट वाला पट्टी है रेड के बराबर से हम कर देंगे कटिंग इस तरीके से। ये देखिए, तो हमने कटिंग कर दिया। फिर इसको हम इस साइड रखेंगे और इसको भी हमें सेम ही रखना है। इसको भी हमें कॉर्नर से सिलाई करना स्टार्ट करना है और वाइट वाले पे हमें ख़त्म कर देना है। तो ये देखिए हमने कटिंग कटिंग मतलब कर दिया इस तरीके से सिलाई कर कर। अब हमें कटिंग कर देना है, तो हमने कट भी कर दिया। अब इसको भी सेम ही उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद में इसको जो हमारा रेड वाला पीसेस है वाइट वाली पट्टी को रेड के बराबर से कटिंग कर देंगे। तो देखिए ये हमारा बनकर तैयार हो गया। अब दूसरे में सेम ही करेंगे। तो इस तरीके से हमें चार पीसेस की ज़रूरत है। तो दो में हम आप लोग को कर कर बता दे रहे हैं और दो हमने पहले से कर कर रख लिया था, नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता। तो I hope आप लोग को हमारे बताने का तरीका समझ में आ रहा होगा। हम आप लोग को अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करते हैं कि समझ में आ जाए। तो एक साइड देखिए हमने सिलाई कर लिया कॉर्नर से, फिर दूसरी साइड सेम ही रखेंगे। इसको भी इस तरीके से रखेंगे, कॉर्नर से रख नहीं रखेंगे और फिर हमें बीच में ख़त्म कर देना है इस तरीके से।
तो ये देखिए हमने सिलाई कर लिया, अब इसको भी कटिंग कर देंगे। तो हमने कटिंग कर दिया, ये देखिए हमारा कितना बराबर से आ गया है। तो इसको भी हम अच्छे से जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर, तो इसको हमने कटिंग कर दिया है। और ये देखिए हमारा इस साइड जो एक्स्ट्रा था हमने पूरे चारों साइड से कटिंग कर दिया। तो ये हमारा दो पीसेस बनकर तैयार हो गया, दो हमने पहले से बना कर रख लिया था। अब इसको कर देंगे साइड में, फिर हमें ग्रीन वाला लेना है और हमें वाइट वाला लेना है। तो ग्रीन वाला लेंगे, ये देखिए कॉर्नर से इसको भी सिलाई करना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हमें ख़त्म कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए हमने इस तरीके से ख़त्म कर दिया है। और अब इसको जो हमारा है ग्रीन वाला पीसेस, वाइट वाले पट्टी को हम ग्रीन वाले पीसेस को अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए हमने कटिंग कर दिया, फिर हमें दूसरे पीसेस लेना है, मतलब दूसरे साइड, और ये पट्टी हमें इस तरीके से रखना है और कि हमारा जो वाइट वाला पीसेस है उसके कॉर्नर पर इसको रख कर अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई करेंगे। तो ये हमारा इस तरीके से आया है। तो I hope आप लोग को हमारे बताने का तरीका समझ में आ रहा होगा और हमारे सिलने का तरीका भी समझ में आ रहा होगा। अगर आप लोग को हमारे बताने का तरीका समझ में ना आए तो देखकर भी समझ सकते हैं, हमने स्टेप बाय स्टेप बनाकर बताया है और यहाँ आपको मतलब अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा और दिख भी रहा होगा। तो ये देखिए इसको भी हमें सेम करना है, कॉर्नर से सिलाई करना स्टार्ट करना है और यहाँ पर हमें ख़त्म कर देना है। अब इसको कर देंगे उल्टा, उल्टा करने के बाद में इसको इस तरीके से, ये देखिए इसको इस तरीके से हम जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर करते हुए कटिंग कर लेंगे। तो सेम ही हमें इसको भी इस साइड रखना है, दूसरी साइड, और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हमें सिलाई कर लेना है। तो ये देखिए हमने दूसरी साइड इसको भी हमें सेम ही कर लेंगे और इसको उल्टा कर लेंगे। कटिंग करने के बाद में इसको उल्टा करेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इस तरीके से कटिंग कर लिया एक्स्ट्रा जो था। अब ये हमारा दो पीसेस हमने आप लोग को बनाकर दिखाया और दो हमने पहले से कर कर रख लिया था। अब हमारा ये चार पीसेस बनकर आया है। तो वो जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर लेंगे, रेड वाले में भी और ग्रीन वाले में भी। तो इसको जो एक्स्ट्रा है उसको कटिंग करने के बाद में आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए हमने रेड वाला जो हमारा पीसेस था उसको भी हमने एक्स्ट्रा कटिंग कर लिया और ग्रीन वाले को भी। अब हमें क्या करना है, ब्लैक वाला पट्टी लेना है, पीसेस लेना है और ग्रीन वाले के साइड मतलब रेड और वाइट वाला पीसेस लेना है और दोनों को आपस में मिलाते हुए अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर देना है। तो ये देखिए हमने एक साइड सिलाई कर दिया, दूसरी साइड हमें सेम ही रखना है और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर देना है। तो ये देखिए हमारा एक पट्टी बनकर तैयार हो गया है। अब हमें ये लेना है ग्रीन और वाइट, रेड वाइट दोनों को आपस में मिलाना है और इस तरीके से अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर देना है। तो ये देखिए हमने सिलाई कर दिया, दूसरे पट्टी में सेम ही लेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सिलाई कर देंगे।
ये देखिए इस तरीके से। अब इसको एक एक कर कर कटिंग कर देंगे तो हमने कटिंग भी कर दिया। फिर ये दूसरा पीसेस लेंगे और इसको भी जो एक्स्ट्रा था उसको हमने मतलब नहीं कट किया था तो उसको कट करेंगे और फिर ये वाला पीस लेंगे और इसको हम इस तरीके से अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमने इस तरीके से सिलाई कर लिया। इसी तरीके से हमें दूसरे पट्टे को सिलाई करना है। तो ये देखिए हमने दोनों पीसेस पट्टे को एक साइड मतलब सिलाई कर लिया और ये वाला अलग है। अब हमें क्या करना है, दोनों को एक एक कर कर रख कर अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर देना है। बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद प्यारा भी बहुत लगता है। अब बेबी बेडशीट में, पिलो कवर में, सिंगल डबल कुछ भी मैं बनाकर ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए एक साइड हमने सिलाई कर दिया और इसको अब कर देंगे कटिंग। तो हमने इस तरीके से कटिंग भी कर दिया और अब दूसरी साइड हम इसको सिलाई करेंगे इस तरीके से। आप इसमें वाइट का, रेड का, ग्रीन का, ब्लैक का, जिस जिस कलर का आपको लगाना है उसका पट्टी लगा सकते हैं अपने हिसाब से और एक कर कर जॉइंट कर सकते हैं। जब आपका डबल बेड का बेडशीट या सिंगल बेड का बेडशीट कंप्लीट हो जाए तो आप चारों साइड उसमें पट्टी लगा सकते हैं। चार इंच की चौड़ाई या आप तीन इंच की चौड़ाई या पाँच इंच की चौड़ाई रख सकते हैं और तीन कलर या चार कलर का आपका है तो आप उसमें चार कलर का पट्टी लगाइए साइड में और बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा। आप लोग ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। I hope आप लोग को डिज़ाइन पसंद आया होगा और हमारे बताने का तरीका भी समझ में आया होगा। अगर आप लोग को डिज़ाइन पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और इस तरीके से आप लोग देख सकें नई नई वीडियो। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय, दुआओं में याद रखिएगा।